Box Office पर फुस हुई sarfira पाँच दिन में बस इतना कर पाई है कलेक्शन। वेल पिछले काफ़ी टाइम से एक हिट फ़िल्म को तरस रहे अक्षय कुमार की किस्मत साथ नहीं दे रही है। एक्टर की लेटेस्ट रिलीज़ फ़िल्म sarfira काफ़ी उम्मीदों के साथ सिनेमा हॉल्स में रिलीज़ हुई थी। हालाँकि ये फ़िल्म भी फैंस की कसौटी पर खरी नहीं उतरी और फ़िल्म की अच्छी स्टार्टिंग नहीं हुई। हालाँकि वीकेंड पर sarfira की कमाई में तेज़ी देखी गई, लेकिन मंडे को फिर इसकी कमाई में गिरावट आई। चलिए जानते हैं sarfira ने रिलीज़ के पाँचवें दिन आखिर कितना कलेक्शन किया। sarfira साल 2020 में हिट तमिल फ़िल्म सोराराई पोट्रू की ऑफिशियल हिंदी रीमेक है। इस फ़िल्म के ट्रेलर के बाद से इसकी रिलीज़ को लेकर काफ़ी बज़ भी बना हुआ था, लेकिन सिनेमा हॉल्स में दस्तक देने के बाद इसे फैंस से ठंडा रिस्पॉन्स मिला। फ़िल्म की धीमी शुरुआत हुई, लेकिन सैटरडे और संडे इसने Box Office पर स्पीड भी पकड़ी। हालाँकि वीक डेज़ में फ़िल्म के कलेक्शन में एक बार फिर से गिरावट देखी जा रही है। फ़िल्म की कमाई की बात करें तो sarfira ने रिलीज़ के पहले दिन लगभग तीन करोड़ का कलेक्शन किया था। दूसरे दिन फ़िल्म ने लगभग पाँच करोड़, तीसरे दिन लगभग छह करोड़ और चौथे दिन लगभग दो करोड़ की कमाई की। वहीं अब sarfira की रिलीज़ के पाँचवें दिन की कमाई के स्टार्टिंग के आंकड़े भी सामने आ चुके हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक sarfira ने रिलीज़ के पाँचवें दिन यानी मंगलवार को लगभग दो करोड़ का कलेक्शन किया है। इसी के साथ sarfira ने पाँच दिनों में कुल पंद्रह करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई की है। वेल, आपका अक्षय कुमार की फ़िल्म sarfira के बारे में क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। ऐसे ही अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।